नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel पर स्वागत है और मैं टेक्निकल गुरुजी एग्जाम से शैलेंद्र सिंह रावत। मित्रों, आज हम अध्ययन कर रहे हैं राजस्थान का कला संस्कृति वाला भाग और आज हम सातवां क्लास वीडियो लेकर आ गए जिसमें आज हम पढ़ेंगे अजमेर के तारागढ़ दुर्ग के बारे में। दोस्तों, इससे पहले राजस्थान के तारागढ़ दुर्ग देखो तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, राजस्थान में दो दुर्ग है जो हैं तारागढ़ के दुर्ग है। एक है अजमेर का तारागढ़ दुर्ग और दूसरा है बूंदी का तारागढ़ दुर्ग। मैंने जो पिछला वीडियो पढ़ाया था उसमें बूंदी का तारागढ़ दुर्ग मैंने कंप्लीट पढ़ा दिया है और अगर आपका उसका वीडियो चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां पर आप क्लिक करके भी बूंदी का तारागढ़ दुर्ग का अध्ययन कर सकते हैं। <laughs> आज हम इस वीडियो में पढ़ने जा रहे हैं राजस्थान के अजमेर जिले में स्थित तारागढ़ का दुर्ग। तो चलिए मित्रों, आज अपन पढ़ते हैं तारागढ़ का दुर्ग। बिल्कुल दोस्तों, इससे संबंधित कोई भी अगर एग्जाम में प्रश्न आते हैं तो वो सभी के सभी प्रश्न आज समावेश हो जाएंगे। दोस्तों, तारागढ़ का दुर्ग, तारागढ़ का दुर्ग अजमेर में स्थित है। तारागढ़ का दुर्ग अजमेर में स्थित है। ये दुर्ग, ये दुर्ग गढ़ बीटली, ये दुर्ग गढ़ बीटली पहाड़ी पर स्थित है, पहाड़ी पर स्थित है। ये दुर्ग गढ़ बीटली पहाड़ी पर स्थित है। इस दुर्ग का निर्माण, इस दुर्ग का निर्माण अजमेर के चौहान शासक, अजमेर के चौहान शासक अजय राज ने करवाया था। अजय राज ने करवाया था ग्यारह सौ तेरह ईस्वी में। इसीलिए इस दुर्ग को <coughs> इसीलिए इस दुर्ग को इसीलिए इस दुर्ग को अजय मेरू दुर्ग, इसलिए इस दुर्ग को अजय मेरू दुर्ग के नाम से जाना जाता है। तारागढ़ का दुर्ग कहते हैं, तारागढ़ का दुर्ग या गढ़ बीठली का दुर्ग या गढ़ बीटली का दुर्ग कहते हैं। इस दुर्ग की ऊंचाई 2880 फीट है, यानी इस दुर्ग की ऊंचाई है 2880 फीट और इसका क्षेत्रफल 80 एकड़ है। और इसका क्षेत्रफल कितना है? 80 एकड़। <coughs> दोस्तों ये तारागढ़ का दुर्ग है। इस तारागढ़ का दुर्ग की अपन बात करते हैं। इस प्रकार ये निर्मित है तारागढ़ का दुर्ग। और जो तारागढ़ का दुर्ग है, सबसे बड़ी बात है कि ये जिस पर्वत श्रृंखला पर स्थित है, यानी जिस पर्वतमाला या पर्वत श्रेणी पर स्थित है, यहाँ पर मैं आपको ये पहाड़ बना रहा हूँ, इस प्रकार ये तारागढ़ का दुर्ग है और ये पर्वत श्रेणी है, ठीक है। और इस पर्वत श्रेणी का जो नाम है वो है गढ़ बीटली। बिल्कुल <coughs> गढ़ बीटली पर्वत श्रेणी है और इस गढ़ बीटली पर्वत श्रेणी पर स्थित है तारागढ़ का दुर्ग, यानी तारागढ़ का दुर्ग। बिल्कुल गढ़ बीटली पर्वत श्रेणी पर स्थित है तारागढ़ का दुर्ग। एक है बूंदी के अंदर तारागढ़ का दुर्ग और दूसरा है अजमेर के अंदर तारागढ़ का दुर्ग। आज के इस वीडियो में हम पढ़ रहे हैं अजमेर के तारागढ़ दुर्ग के बारे में। तारागढ़ का दुर्ग अजमेर में स्थित है और इस दुर्ग को गढ़ बीटली पहाड़ी पर स्थित है। इस दुर्ग का निर्माण अजमेर के चौहान शासक अजयराज ने करवाया था 1113 ईस्वी में, इसलिए इस दुर्ग को अजमेरू दुर्ग के नाम से जाना जाता है। तारागढ़ का दुर्ग कहते हैं, गढ़ बीटली का दुर्ग कहते हैं। इस दुर्ग की जो ऊंचाई है 2880 फीट है और इसका क्षेत्रफल है लगभग 80 एकड़ क्षेत्रफल इसका फैला हुआ है। दोस्तों इस दुर्ग के बारे में बात करते हैं तो इस दुर्ग की सबसे बड़ी खासियत क्या होती है कि इस दुर्ग में <coughs> इसका नाम तारागढ़ दुर्ग क्यों रखा, इसका कारण है कि मेवाड़ के राजा राणा रायमल के पुत्र पृथ्वीराज की पत्नी का नाम तारा था और यहाँ पर पृथ्वीराज ने इसका दुर्ग का पुनर्निर्माण करवाया था, इसलिए उन्होंने अपने पत्नी के नाम पर इस दुर्ग का नाम भी तारागढ़ दुर्ग रखा था।
इस प्रकार ये तारागढ़ का दुर्ग मैं आपके सामने नॉर्मल डायग्राम बना रहा हूँ, ठीक है। जिस पहाड़ी पर स्थित है उसका नाम है गढ़ बीटली पहाड़ी, गढ़ बीटली पहाड़ी। बिल्कुल इस दुर्ग तक पहुंचने के लिए बहुत ही घुमावदार मोड़ है, यानी सबसे अगर आप उस दुर्ग के ऊपर जाकर अगर आप उस मोड़ को देखो तो आपको पूरा एक भारत की आकृति आपको नजर आती है। यानी ये एक ऐसा दुर्ग है जिसके ऊपर से अगर आप नीचे देखते हो तो पूरे भारत का जो हमारा भारत का जो आकृति है बिल्कुल उसी प्रकार इसके रास्ते की आकृति नजर आती है, ठीक है। दोस्तों इस दुर्ग की क्या खासियत है मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले इस दुर्ग के अंदर जो मजार है उसके बारे में अपन पढ़ लेते हैं। इस दुर्ग में स्थित मजार, इस दुर्ग में कौन कौन सी मजार है। एक मजार की बात करें तो यहाँ पर मीरान साहब की दरगाह स्थित है, ठीक है। तो यहाँ पर मीरान साहब की दरगाह स्थित है, मीरान साहब की दरगाह है, मीरान साहब की दरगाह है। बिल्कुल आपको याद रखना पड़ेगा, यहाँ पर मीरान साहब की दरगाह है। दूसरा है सैयद हुसैन, सैयद हुसैन खिंगसवार की दरगाह है, बिल्कुल सैयद हुसैन, सैयद हुसैन खिंगसवार की दरगाह है। तीसरा यहां पर घोड़े की मजार है, घोड़े की मजार है। यानी भारत का एक ऐसा दुर्ग है जहां पर घोड़े की मजार स्थित है और उस मजार पर आज भी दाल चढ़ती है, चढ़ावे के रूप में क्या चढ़ती है, वहां पर दाल चढ़ती है, ठीक है। इसके अलावा यहां पर शीशा खान है जिसको शीश गुफा भी कहा जाता है, यानी <coughs> शीश गुफा कहा जाता है। और ऐसा माना जाता है दोस्तों कि इस गुफा में से पृथ्वीराज चौहान, इस गुफा में से पृथ्वीराज चौहान, इस गुफा में से पृथ्वीराज चौहान फॉय सागर स्थित <coughs> पहाड़ी की तलहटी पर, फॉय सागर स्थित पहाड़ी में बनी चामुंडा माता, चामुंडा माता की पूजा करने जाता था।
बिल्कुल <clears throat> यहाँ पर एक शीश गुफा स्थित है जिस पर पृथ्वी, जिसमें से पृथ्वीराज चौहान, ये गुफा ऐसा माना जाता है कि इस गुफा में से पृथ्वीराज चौहान फॉयसागर स्थित चामुंडा माता के मंदिर में पूजा करने के लिए जाता था। ठीक है दोस्तों, इस शीश गुफा की क्या इस विशेषता है, ये शीशे से निर्मित गुफा है, इसलिए गुफा क्या होता है कि गर्मी में तो अधिक ठंडी <laughs> गर्मी में तो बहुत अधिक ठंडी होती है और सर्दी में ये बहुत ही ज़्यादा गर्म रहती है, और सर्दी में ये बहुत ही ज़्यादा गर्म रहती है। ठीक है दोस्तों, तो ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। दोस्तों इस दुर्ग की बात करें तो इसमें जो जलाशय के स्रोत की बात करें तो यहाँ पर पांच प्रमुख जलाशय स्थित हैं। तो पांच प्रमुख जलाशय कौन-कौन से वो भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर पांच जलाशय हैं, पांच जलाशय हैं। अब पांच जलाशय कौन-कौन से हैं उनके बिल्कुल क्लियर कर बताऊं। जैसे यहाँ पर नाना साहब का जालरा स्थित है, यानी पहला नंबर है नाना साहब का जालरा, नाना साहब का जालरा, यानी एक तो है इसमें नाना साहब का जालरा, यानी एक नाना साहब का जालरा है, दूसरा है इब्राहिम जालरा, तीसरा है गोल जालरा और चौथे की बात करते हैं तो बड़ा जालरा है। तो एक है नाना साहब जालरा, दूसरा है इब्राहिम जालरा, गोल जालरा और बड़ा जालरा। ये यहाँ पर पानी के प्रमुख स्रोत है, यानी इस दुर्ग में पानी के जो प्रमुख स्रोत हैं उनमें आता है नाना साहब जालरा, इब्राहिम जालरा, गोल जालरा और बड़ा जालरा। ठीक है, अगर इस दुर्ग के प्रवेश द्वार की बात करते हैं तो इस दुर्ग के प्रवेश द्वार कौन-कौन से, तो दुर्ग के प्रवेश द्वार, दुर्ग के प्रवेश द्वार दोस्तों अगर ऐसा माना जाता है कि इस दुर्ग के जो प्रवेश द्वार हैं कम से कम सात प्रवेश द्वार हैं, उनमें से कौन-कौन से, उसमें से आता है एक विजय पोल, एक का नाम है विजय पोल, दूसरे का नाम है फूटा पोल, बिल्कुल एक है विजय पोल, दूसरे का नाम है फूटा पोल, तीसरा है हाथी पोल, हाथी पोल, इसी प्रकार लक्ष्मी पोल। देखो विजय पोल, फूटा पोल, हाथी पोल, लक्ष्मी पोल, भवानी पोल, अरकोट पोल, भवानी पोल, अरकोट पोल, और बड़ा दरवाजा। इस प्रकार इस दुर्ग के अंदर सात प्रवेश द्वार है। उसमें आता है विजय पोल, फूटा पोल, हाथी पोल, लक्ष्मी पोल, भवानी पोल, अरकोट पोल और बड़ा दरवाजा। इस दुर्ग की बात करें तो इस दुर्ग में चौदह बुर्ज हैं, यानी इस दुर्ग की बात करें तो इस दुर्ग के अंदर चौदह प्रमुख बुर्ज हैं। इस दुर्ग में चौदह प्रमुख बुर्ज है। आप हमेशा ध्यान रखना, इस दुर्ग के अंदर चौदह प्रमुख बुर्ज हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बिल्कुल क्लियर करके बता देता हूँ कि तारागढ़ का दुर्ग हम पढ़ रहे हैं। सबसे पहले एक, एक बार आप इसकी कॉपी जरूर कर लीजिएगा। बिल्कुल हम बात कर रहे हैं अजमेर के तारागढ़ के दुर्ग के बारे में। अरावली पर्वतमाला के एक उन्नत शिखर पर स्थित अजमेर का तारागढ़ पूर्वी राजस्थान के प्राचीन एवं प्रमुख किलों में से एक माना जाता है। शिलालेख और इतिहास ग्रंथों में इसे तारागढ़, अजमेरू और गढ़ बीटली के नाम से भी जाना जाता है। इस दुर्ग के निर्माताओं के बारे में प्रमाणिक जानकारी का अभाव है। उपलब्ध साक्ष्यों के अनुसार प्रकट होता है कि इसका निर्माण शाकंभरी के चौहान शासकों ने अरब खलीफाओं के आक्रमण की सुरक्षा के लिए इस दुर्ग का निर्माण कराया था। इतिहासकार कर्नल जेम्स टॉड के अनुसार अजमेर नगर के संस्थापक चौहान नरेश अजय राज ने इसका निर्माण करवाया था। ऐसा माना जाता है कि इसीलिए इस किले का नाम अजमेरू दुर्ग रखा गया है। इस संबंध में डॉक्टर दशरथ शर्मा ने लिखा कि सुल्तान बहराम गजनवी के सेनापति मोहम्मद बहालिम ने नागौर को मुस्लिम शक्ति का केंद्र बनाया था और समस्त राजस्थान को आतंकित कर डाला था। उससे पूर्व नागौर लगातार शाकंभरी के चौहानों का मुख्य नगर रहा था, पर अब अजय राज के लिए सांभर में रहना बहुत कठिन हो गया था। इसीलिए उसने अजमेरू नगर और दुर्ग की स्थापना की। ये स्थान नागौर और सांभर से कहीं अधिक सुरक्षित था। इस दुर्ग की प्रतिष्ठा संवत 1113 से लेकर 1170 तक पूरी हो चुकी थी। दुर्ग के तारागढ़ नामकरण के बारे में डॉक्टर गोपीनाथ शर्मा का कहना है कि मेवाड़ के राणा रायमल के युवराज राणा सांगा के भाई पृथ्वीराज ने इस दुर्ग का कुछ भाग का निर्माण करवाया था और अपनी वीरांगना पत्नी तारा के नाम पर इस दुर्ग का नाम तारागढ़ रखा था। अजमेर दुर्ग के अन्य नाम गढ़बीटली का दुर्ग के बारे में कहा जाता है, यानी इसको अजमेर दुर्ग का एक अन्य भी जो नाम है वो गढ़बीटली का दुर्ग कहा जाता है, क्योंकि बीटली पहाड़ी पर स्थित है, इसलिए इस दुर्ग को गढ़बीटली का दुर्ग भी कहा जाता है। इस नाम के पीछे एक मत भी है कि मुगल बादशाह शाहजहाँ के शासनकाल में विट्ठल दास, मुगल बादशाह शाहजहाँ के शासनकाल में विट्ठल दास गौड़ यहाँ का दुर्ग अध्यक्ष था, यानी 1644 से लेकर 1656 तक इसने दुर्ग का जीर्णोद्धार कराया और दुर्ग को नया स्वरूप प्रदान किया था। अतः संभव है कि इसीलिए <coughs> इस पराक्रमी योद्धा के नाम पर इस किले का नाम गढ़ बीटली पड़ा होगा।
पर्वतमालाओं से अनावर्त और प्राकृतिक सौंदर्य से ओतप्रोत तारागढ़ एक दुर्भेद्य दुर्ग माना जाता है। पर्वत शिखरों के साथ एकाकार होती दूर तक फैली उन्नत प्राचीर, सुदृढ़ और विशालकाय बुर्जे तथा सघन वन संपदा के साथ सुदृढ़ सुरक्षा कवच प्रदान करता है। ये किला लगभग 80 एकड़ की परिधि में फैला है तथा जिस विशाल पहाड़ी पर बना है वह समुद्र तल से 2855 फीट ऊंची है। कर्नल जेम्स टॉड के अनुसार इस किले का भव्य स्वरूप उन्होंने उल्लेख किया था। तारागढ़ दुर्ग की अभेद्यता के बारे में बिशप हेपर ने कहा बिशप हेपर ने कहा पर्वतों के सर्वोच्च शिखर तारागढ़ नामक एक भव्य दुर्ग है जो लगभग दो मील के घेरे में, परंतु अपने अनियमित आकार और उबड़ खाबड़ धरातल के कारण इससे 1200 से अधिक सैनिक नहीं रह सकते हैं। तथापि कई दृष्टियों से शस्त्रागार के रूप में <coughs> इसकी उपयोगिता असंदिग्ध है। अधिकतर स्थलों में इनकी चट्टान अति विकट और दुर्गम है। इसमें बहारों, महीनों, टाकों और झरनों से पुष्कल जलापूर्ति होती रहती है। दुर्ग के भीतर अन्न, घृत और अन्य खाद्य सामग्री सुरक्षित रखने के लिए विशाल भंडार बने हैं। यदि यूरोपीय तकनीकी को अपनाते हुए इसका जीर्णोद्धार करवाया गया था तो ये दूसरा जिब्राल्टर भी बन सकता था। यानी उन्होंने कहा कि अगर यूरोपीय तकनीकी के आधार पर अगर इसका जीर्णोद्धार कराते तो शायद ये भारत का दूसरा जिब्राल्टर बन सकता था। कर्नल ब्राउंटन ने तारागढ़ को दुर्भेद्य रूप देने <clears throat> में दुर्गम पहाड़ी के योगदान पर प्रकाश डालते हुए ठीक कहा था। तारागढ़ राजस्थान का ही नहीं बल्कि भारत के प्राचीनतम गिरी दुर्गों में से एक है। तारागढ़ हरबिलास शारदा के अनुसार, इतिहासकार हरबिलास शारदा के अनुसार अखबार उल अखियार को उद्गत करते हुए उन्होंने लिखा कि तारागढ़ कदाचिपि भारत का प्रथम गिरी दुर्ग है। राजपूताना के मध्य में स्थित इस प्राचीन दुर्ग ने अपनी विशिष्ट सामरिक स्थिति और महत्व के कारण प्रकाश डाला है। इतिहास की अनेक करवटें लेते दिखाई देने वाला तारागढ़ का दुर्ग ऐसा माना जाता है कि सातवीं शताब्दी में अपने निर्माण से लेकर उन्नीसवीं शताब्दी में ब्रिटिश आधिपत्य तक दीर्घ अवधि तक ये वीरता और शौर्य के अनेक कहानियों का साक्ष्य सबूत है। तारागढ़ को पारिये प्रत्येक युग में आक्रमणों का सामना करना पड़ा। दुर्दांत आक्रांताओं महमूद गजनवी ने 1024 में तारागढ़ लेने के लिए डेरा डाला था, परंतु स्वयं घायल हो जाने के कारण वे चला गया था। उसके बाद तराइन के दूसरे युद्ध में <clears throat> पराक्रमी पृथ्वीराज चौहान तृतीय के पराजय के बाद तारागढ़ पर मोहम्मद गोरी का अधिकार कर लिया, लेकिन थोड़े समय बाद में पृथ्वीराज चौहान के छोटे भाई हरिराज ने इसे पुनः अपने अधिकार में कर लिया था, लेकिन कुतुबुद्दीन ऐबक ने <clears throat> उससे वापस छीन लिया था। उसके बाद में ये दुर्ग पर मेरो और फिर राजपूतों का अधिकार रहा था। राणा कुंभा के शासनकाल में राव रणमल ने तारागढ़ को सिसोदिया से जीत लिया था। कुछ समय के लिए ये दुर्ग मांडू के सुल्तान के कब्जे में भी रहा था, परंतु 1505 में मेवाड़ के राणा रायमल के पुत्र पृथ्वीराज ने मुस्लिम गवर्नर को मारकर इस दुर्ग पर पुनः अपना अधिकार कर लिया था। इसके बाद मुगल सर, इसके बाद गुजरात के सुल्तान बहादुर शाह ने सिसोदियों को परास्त कर 1533 में तारागढ़ के दुर्ग पर अधिकार कर लिया। उसके बाद तारागढ़ पर मेड़ता के राव वीरमदेव और फिर जोधपुर के राव प्रभुत्व मालदेव का प्रभुत्व रहा था। मालदेव ने इस दुर्ग का जीर्णोद्धार करवाया तथा किले के ऊपर अरहट से पानी पहुंचाने का प्रबंध व्यवस्था की थी। उसके बाद शेरशाह सूरी और फिर उसके गवर्नर हाजी खां के अधिकार में रहने के बाद ये दुर्ग अकबर के मुगलों के अधिकार में आ गया था। शाहजहां ने तारागढ़ अपने विश्वस्त सामंत विट्ठलदास गौड़ को प्रदान किया था, जिसने इस दुर्ग का जीर्णोद्धार भी करवाया था और उसकी सुरक्षा व्यवस्था को मजबूत किया था। शाहजहां के पुत्रों में उत्तराधिकार के लिए संघर्ष भी इसी दुर्ग के अंतर्गत हुआ था। यानी ऐसा माना जाता है कि धौलपुर युद्ध में शाही सेना की पराजय होने के बाद शाहजहां दारा शिकोह ने तारागढ़ दुर्ग में आश्रय लिया था। इस पर औरंगजेब ने दुर्ग का घेर लिया था और भीषण युद्ध के बाद उसने अपना अधिकार भी कर लिया था। सोलह सौ उनसाठ ईस्वी में तारागढ़ जोधपुर के महाराजा अजीत सिंह और फिर अभय सिंह के अधिकार में रहा था। सत्रह सौ छप्पन ईस्वी में मराठा सेनानायक जयप्पा सिंधिया की नागौर में हत्या हो जाने पर महाराजा विजय सिंह ने तारागढ़ मरहठों की <clears throat> मंडकुटी हत्या के फलस्वरूप बरतौन हरजाने में दिया था। लेकिन सत्रह सौ सत्तासी में तुंगा की लड़ाई में मरहठों की पराजय होते ही राठौड़ ने पुनः इस दुर्ग को अपने अधिकार में कर लिया। उसके बाद में कुछ वर्षों तक सिंधिया का आधिपत्य में रहने के बाद ये दुर्ग 1818 में अंग्रेजों के नियंत्रण में आ गया। अंग्रेज गवर्नर लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने 1832 में संभवतः इस दुर्ग की प्राचीर का अनेक भाग तुड़वा दिया था और नसीराबाद में ब्रिटिश छावनी के सैनिकों को अधिकार स्वास्थ्य लाभ के लिए इस ऐतिहासिक दुर्ग को सामरिक महत्व कर समझाया था। दुर्ग का वर्तमान स्वरूप। तारागढ़ वर्तमान में सर्वथा भग्न और जर्जर अवस्था में है, तथापि अपने इस रूप में भी प्राचीन गौरव महिमा का निराला ये वर्णन करता है। इसके प्रमुख द्वारों की अगर अपन बात करते हैं तो इसमें आता है विजय पोल, लक्ष्मी पोल, फूटा दरवाजा, भवानी पोल, हाथी पोल, अरकोट दरवाजा तथा बड़ा दरवाजा स्थित है। तारागढ़ की प्राचीर में चौदह विशाल बुर्ज हैं, जिनमें प्रमुख घूंघट, गुगड़ी, फूटी बुर्ज, नकारची की बुर्ज, श्रृंगार चवरी बुर्ज, आर पार का अत्ता, जानू नायक की बुर्ज, पीपली बुर्ज, इब्राहिम शहीद की बुर्ज, दोराई बुर्ज, बादरा बुर्ज, इमरी बुर्ज, खिड़की बुर्ज और फतेह बुर्ज स्थित हैं। इसके अलावा सैयद बुर्ज और हुसैन बुर्ज भी यहाँ पर स्थित है। किले के भीतर पांच बड़े जलाशय हैं, जिसमें नाना साहब का जालरा, गोल जालरा, इब्राहिम का जालरा, बड़ा जालरा उल्लेखनीय है। तारागढ़ के भीतर पर प्रसिद्ध मुस्लिम संत मीर साहब की दरगाह स्थित है। <laughs> डॉक्टर गोपीनाथ शर्मा के अनुसार उन्होंने 1202 में किले की रक्षा के लिए रक्षा करते हुए अपने प्राणों को न्यौछावर किया था। तारागढ़ की पहाड़ी के ठीक नीचे एक ज़मीन में गुफा है, जिसे शीशा खाना की गुफा भी कहते हैं। ऐसा माना जाता है कि इस गुफा के माध्यम से ही पृथ्वीराज चौहान अपनी कुलदेवी की पूजा करने के लिए चामुंडा माता मंदिर में जाता था। ये जो गुफा है वो सर्दियों में तो अधिक गर्म रहती है और गर्मियों में अधिक ठंडी रहती है। इस प्रकार आज की इस वीडियो के माध्यम से हमने जाना अजमेर के तारागढ़ दुर्ग के बारे में। दोस्तों, ये वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो हमारे इस वीडियो को आप लाइक करें। हमारी जानकारी अगर आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप पहले बार हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से जुड़ रहे हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मैंने आप तक वीडियो पहुँचाया है, अब आपका उद्देश्य है कि इस वीडियो को और आगे शेयर करें ताकि हर विद्यार्थी को अजमेर के तारागढ़ दुर्ग के बारे में जानकारी मिल जाए। दोस्तों, अगर हमारी जानकारी आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर और जरूर कमेंट करके बताइए। आज के लिए बस इतना ही साथियों। जय हिंद, वंदे मातरम।